है, जीव द्रव्य का 80 परसेंट भाग क्या होता है? जल होता है। 80 परसेंट भाग जल होता है। इसलिए हमारे शरीर में जल का भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। हमारे शरीर में जल का भी। अगर आपको एक परसेंट के पानी की कमी होती है, अगर इसी जीव द्रव्य में, इसी जीव द्रव्य में अगर आपको एक परसेंट की, एक परसेंट की पानी की कमी होती है, पानी की कमी, अगर आप <clears throat> जीव द्रव्य में एक परसेंट की पानी की कमी होती है तो आपको प्यास लगता है। क्या लगता है? प्यास। प्यास लगता है तो आदमी पानी पीता है। जब प्यास लगता है तो आदमी क्या करता है? पानी पीता है जल्दी जल्दी, एकदम हाँफने लगता है। <laughs> प्यास लगता है तो आदमी एकदम क्या होता है? एकदम हड़बड़ा जाता है। और देखिए, और पानी की कमी से Dehydration नामक बीमारी भी होती है। पानी की कमी से Dehydration हो जाता है आदमी को। और Dehydration में क्या होता है? चक्कर आने लगता है, आदमी मुरझा जाएगा, चक्कर आ जाएगा, ढिमला जाएगा, जहन आता है। अगर पानी की कमी होती है, पानी के, उसी को बोलते हैं निर्जलीकरण। क्या बोलते हैं? निर्जलीकरण। पानी की कमी को Dehydration क्या बोलते हैं? निर्जलीकरण। निर्जलीकरण। जब हमारे जीव द्रव्य में एक परसेंट पानी की कमी होती है तो आदमी को प्यास लगती है। क्या लगती है? प्यास लगती है, तो आदमी पानी पीता है। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं? पानी पीते हैं। और वही जब 10 परसेंट की कमी हो जाएगी, जब जीव द्रव्य में 10 परसेंट पानी की कमी हो जाएगी, कितना? 10 परसेंट, दस परसेंट पानी की कमी होगी, 10 परसेंट पानी की कमी तो आदमी मर जाता है। पानी की कमी, पानी की कमी, जब 10 परसेंट पानी की कमी होती है हमारे जीव द्रव्य में तो आदमी का क्या होता है? मृत्यु हो जाता है। 10 परसेंट पे क्या होता है? मृत्यु, आदमी मर जाता है, मर जाता है। कितने पर? जब 10 परसेंट के हमारे शरीर में पानी की कमी होगी तो आदमी का मृत्यु हो सकता है, मर जाता है। जब एक परसेंट पे आपको प्यास लग जाता है तो 10 परसेंट पे क्या होगा? मर नहीं जाएगा जी। जब जीव द्रव्य में एक परसेंट पानी की कमी होती है तो आदमी को प्यास लगता है, खूब तेज प्यास लग जाएगा, खूब तेज, आदमी छटपटाने लगता है पानी के लिए। जब 10 परसेंट की कमी होगी तो क्या होगा आप समझिए। एक परसेंट का कमी होती है तो आदमी छटपटाने लगता है, ऐसे एकदम छटपटाने लगता है। और यही जब 10 परसेंट की कमी होगा तब तो आदमी का मरना फिक्स है। इसलिए टाइम टाइम से पानी पीना जरूरी है। एक दिन में लगभग चार से पांच लीटर अगर पानी पी लेते हैं मैक्सिमम, ठीक है, तो बहुत बहुत अच्छा है, आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। और देखिए 60 से 70 परसेंट जो हमारे शरीर का भाग होता है, भाग, वो पानी ही पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जल ही पाया जाता है। और जल जब हमारे शरीर में जल की कमी होती है तो उसको बोलते हैं निर्जलीकरण। क्या बोलते हैं? निर्जलीकरण यानी Dehydration. क्या बोलते हैं? Dehydration उस बोलते हैं। जब Dehydration जल की कमी होने के कारण निर्जलीकरण बीमारी होती है। जब इसमें क्या होता है, आदमी चक्कर आने लगता है। क्या होता है? आप देखेंगे गर्मियों में जब प्रेयर होता है स्कूलों में, जब धूप में थोड़ा सा धूप रहता है गर्मी में, तो बहुत सारे लड़का या लड़की बेहोश हो जाते हैं, चक्कर आने लगता है। क्यों? क्योंकि पानी की कमी हो जाती है। तो पानी की कमी को क्या बोलते हैं? निर्जलीकरण या Dehydration. चक्कर आने लगता है, आदमी ढिमला जाता है, उसको पानी पिलाया जाता है, सुलाया जाता है, रेस्ट कराया जाता है, ठीक है, तब जाके उसका तबीयत सही होता है। तो इसलिए पानी की कमी शरीर में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर एक दस परसेंट की कमी हो जाएगी तो आप चले जाएंगे ऊपर, ठीक है। तो इसलिए पानी का <clears throat> बैलेंस बना के रखिए। तो यहाँ तक किसी को दिक्कत है? यहाँ तक किसी को दिक्कत है बताइए? यहाँ तक किसी को दिक्कत है तो बताइए। हम, हमारे शरीर में पानी का जरूरत होना चाहिए, <clears throat> टाइम टाइम से पानी पीना चाहिए कि नहीं पीना चाहिए? पीना चाहिए। एक परसेंट की कमी पर क्या होता है? प्यास लगता है। दस परसेंट की कमी पर क्या होती है? आदमी मर जाता है। <clears throat> जब पानी की कमी से आपको क्या होता है? निर्जलीकरण बीमारी होती है, Dehydration होता है, आपको चक्कर आने लगता है। आप धूप में अगर पानी की कमी है, एकदम प्यास लग गई है, आपको पानी पीने का नहीं मिल रहा है, तो आपको चक्कर आने लगेगा और वहीं पर आप गिर जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे पानी की वजह से, ठीक है। यहाँ तक किसी को दिक्कत है? आगे बढ़े।